प्यारे बच्चों, हिंदी व्याकरण में आज हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द याद करेंगे। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का मतलब क्या है बच्चों? कि अगर हमें अपनी बात को कम शब्दों में कहना है, तब हम अनेक यानी कई शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। इनके प्रयोग से कम शब्दों में अपनी बात कहने का हुनर आता है, यानी हमारी योग्यता बढ़ती है कि हम कम शब्दों में यानी संक्षेप में अपनी बात को स्पष्ट कर पाते हैं। इन्हें वाक्यांश के लिए एक शब्द भी कहा जाता है, क्योंकि बच्चों ये जो अनेक शब्द हैं ये पूरा वाक्य न होकर वाक्य का एक हिस्सा होते हैं, इसलिए इनको वाक्यांश के लिए एक शब्द भी कहा जाता है। जैसे जो कभी न मरे उसे हम अमर कह सकते हैं, तो इससे हमारे शब्द भंडार में भी वृद्धि होगी, हमें नए नए शब्दों का ज्ञान होगा। अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करना आएगा तो हम अपनी बात को कम शब्दों में कह पाएंगे। तो आज आपको इन्हें याद करना है और घर पर ज़रूर सुनाना है। आइए एक बार इनको पढ़ लेते हैं। जिसका अंत न हो अनंत, जिसकी तुलना न हो उसके अतुलनीय, जिसकी उपमा न दी जा सके। उपमा का मतलब है बच्चों तुलना, उपमा का मतलब भी समानता बताना होता है, अनुपम। जिसका आरंभ न हो अनादि, जो दिखाई न दे अदृश्य, जिसके आने की तिथि ज्ञात न हो अतिथि, जिसकी कोई सीमा न हो असीम, जिसके समान दूसरा न हो अद्वितीय, जिसमें लज्जा न हो निर्लज्ज, जिसकी कोई संतान न हो निसंतान, जो कड़वा बोलता हो कटुभाषी, जो मीठा बोलता हो मृदुभाषी। ऐसी भूमि जहाँ दूर तक रेत ही रेत हो मरुस्थल, अच्छे चरित्र वाला सचरित्र, हित चाहने वाला हितैषी, हित यानी हमारा भला चाहने वाला। जिस स्त्री की आंखें मृग जैसी हों मृगनयनी, जिसकी स्थिति दया के योग्य हो दयनीय, जिसमें संदेह न हो निसंदेह, गुप्त रहकर जानकारी करने वाला गुप्तचर, यानी छुप कर किसी की जानकारी लेने वाला बच्चों गुप्तचर होता है। चिकित्सा करने वाला चिकित्सक, यानी जो डॉक्टर है चिकित्सक कहा जाता है उसे। जो दूर तक की बात सोचता हो दूरदर्शी, सबको समान समझने वाला समदर्शी, जिसका कोई आकार न हो निराकार, जहाँ कोई मनुष्य न हो निर्जन, फालतू खर्च करने वाला अपव्ययी, यानी जो ज़्यादा खर्च करता है उसे अपव्ययी कहते हैं उस व्यक्ति को। कम खर्च करने वाला मितव्ययी, जिसका विवाह न हुआ हो कुंवारा, जो जन्म से अंधा हो जन्मांध, जिसे बहुत सी बातों का ज्ञान हो बहुज्ञ, जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ, जो बहुत कठिनाई से प्राप्त हो, दुर्लभ। जिसे करना बहुत कठिन हो, दुष्कर। यानी कि कठिन कार्य को दुष्कर कहा जाएगा कि उसे करना बहुत ही कठिन काम है। दूसरों का अच्छा सोचने वाला शुभ चिंतक, जिसका इलाज न हो सके असाध्य, जो आंखों के सामने हो प्रत्यक्ष, जो बिना वेतन काम करे अवैतनिक, पश्चिम से संबंध रखने वाला पाश्चात्य, यानी जो पश्चिम दिशा में जो देश हैं बच्चों उनको पाश्चात्य देश कहा जाता है। पखवाड़े में एक बार होने वाला पाक्षिक, पखवाड़े का मतलब क्या है यहाँ? पंद्रह दिन, कि जो पंद्रह दिन में एक बार होता है पाक्षिक कहलाता है। जिसके आर पार देखा जा सके पारदर्शी, जो अपने ऊपर किए गए एहसान को भूल जाता है कृतघ्न, यानी याद नहीं रखता कि किसी ने उस पर कोई एहसान किया है, भला काम किया, उसकी कोई सहायता की है, और अगर वह भूल जाता है तो वह कृतघ्न व्यक्ति होता है। जो कम बोलता हो मितभाषी, जो बहुत ही कठिनाई से सिद्ध हो उसके दुसाध्य, पति और पत्नी दंपत्ति, जो अपने ऊपर किए गए एहसान को याद रखता हो कृतज्ञ, और जो भूल जाता है वो क्या था? कृतघ्न। तो ये दोनों शब्द आपको अलग अलग याद रखने हैं। जिसको गोद लिया गया हो दत्तक, जो कम ज्ञान रखता हो अल्पज्ञ, इतिहास से संबंधित ऐतिहासिक, राजनीति से संबंधित राजनीतिक, जिसने मृत्यु को जीत लिया हो मृत्युंजय, यानी जिसने मृत्यु पर विजय पा ली हो वह मृत्युंजय होता है। तो अच्छा बच्चों, यहाँ तक आपको अवश्य ही याद कर लेने हैं। इन्हें दो तीन बार अच्छे से पढ़ोगे तो ये याद हो जाएंगे और घर पर इन्हें जरूर सुनाना। धन्यवाद।